फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस इंडियन राइटर और डायरेक्टर Mahesh Dattani की एक प्ले के बारे में जिसका नाम है Tara. इसे 1990 में लिखा गया था और 1995 में इसे पहली बार पब्लिश किया गया था। इस प्ले को दो एक्ट्स पे लिखा गया है जो कि हम इसकी टाइटल को पढ़ के समझ सकते हैं। साथ ही अगर बात करें इस प्ले की थीम की तो वो है जेंडर इनइक्वालिटी, यानी लड़के और लड़की में जो भेदभाव होता है उसके बारे में इस प्ले में बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। ये भेदभाव, ये डिफ्रेंसिएशन, डिस्क्रिमिनेशन इतना ज़्यादा है कि जो हमारी इस स्टोरी की, इस प्ले की प्रोटैगनिस्ट है Tara, उसकी डेथ हो जाती है सिर्फ इस इनइक्वालिटी के कारण। ये सारी बातें आगे जब हम प्ले पढ़ेंगे तो उसे पढ़कर समझेंगे। अब अगर बात करें राइटर की तो Mahesh Dattani एक famous Indian director, actor, playwright और राइटर हैं। उनका जन्म हुआ था 7 अगस्त 1958 में। साथ ही साहित्य अकेडमी अवार्ड पाने वाले वो पहले इंग्लिश में लिखने वाले प्ले राइट हैं। और साथ ही उनकी जो इतनी भी फेमस वर्क्स हैं उनमें जेंडर इनइक्वालिटी का थीम बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। उनकी फेमस वर्क्स में final solutions, dance like a man, bravely fought the queen, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस प्ले को समझते हैं। अब इस प्ले की शुरुआत से पहले मैं आपको कुछ कैरेक्टर्स के बारे में बताती हूँ। सबसे पहला कैरेक्टर है मिस्टर पटेल का, जो कि एक गुजराती फैमिली से बिलोंग करते हैं। इन्होंने शादी की भारती नाम की एक वुमेन से, जो कि एक साउथ इंडियन है, तमिल है। अब ये जो लव मैरिज इन दोनों की हुई उसे मिस्टर पटेल की फैमिली ने एक्सेप्ट नहीं किया। तो अब मिस्टर पटेल अपनी फैमिली के साथ नहीं रहते, उन्होंने अपने फैमिली से सारे रिश्ते ख़त्म कर लिए हैं, बल्कि ये भारती के घर में रहते हैं अपने फादर इन लॉ के साथ। तो ये अपने फादर इन लॉ पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं, फाइनेंशियली, सोशली, मेंटली, फिजिकली ये अपने फादर इन लॉ पर डिपेंडेंट हैं। भारती के जो फादर हैं वो अपने शहर में एक बहुत ही पावरफुल पॉलिटिशियन हैं, तो कहीं ना कहीं मिस्टर पटेल जो हैं वो इनके सामने थोड़े दबे हुए रहते हैं। अब मैंने आपको बताया इन दोनों ने अपने स्टेट से बाहर शादी की है, अपने समाज से बाहर शादी की है, तो आपको लगता होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा खुले विचारों वाले होंगे, लेकिन ये बात आगे जाकर गलत साबित होती है। होता कुछ यूँ है कि कुछ समय के बाद भारती प्रेग्नेंट हो जाती है और उसे पता चलता है कि उसे दो जुड़वा बच्चे होने वाले हैं। इस बात से ऐसे तो पूरा परिवार बहुत खुश होता है कि जुड़वा बच्चे होंगे, लेकिन जब बच्चों का जन्म होता है तो ये जो खुशी है ये टेंशन में बदल जाती है। और इसका कारण ये है कि भारती को जो बच्चे हुए हैं वो कंजॉइंट ट्विंस हैं, यानी दोनों बच्चे आपस में जुड़े हुए थे। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि बच्चों का जो शरीर है वो वैसे तो पूरा है, सिर्फ जुड़ा हुआ है, लेकिन जो उनके पैर हैं वो चार के बजाय तीन हैं, यानी दो बच्चे हैं तो चार पैर होने चाहिए, लेकिन उन बच्चों का तीन ही पैर है। एक अब इन बच्चों में एक लड़का है और एक लड़की है। लड़के का नाम रखा गया है चंदन और लड़की का नाम रखा गया है तारा। तो हमें बताया जाता है कि इन तीन पैरों में से एक पैर तारा का था, एक पैर चंदन का था और एक पैर जो था वो बीच में था। और जब ये ऑपरेशन होता तो ये पैर किसी एक ही बच्चे को जाता। अब यहाँ पर एक डॉक्टर आते हैं जिनका नाम है डॉक्टर ठक्कर। वो एक ऑपरेशन करेंगे जिससे चंदन और तारा अलग हो जाएँगे। तो यहाँ पर डिसीजन चल रहा है कि वो तीसरा पैर जो है वो आखिर किसको मिलेगा, तारा को या चंदन को। डॉक्टर ठक्कर कहते हैं कि जो पैर है ये तारा को मिलना चाहिए क्योंकि ये तारा की तरफ का पैर है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो ब्लड इस पैर में आ रहा है वो तारा के शरीर से आ रहा है, यानी ये जो पैर है इसमें तारा के शरीर से ही ब्लड फ्लो हो रहा है, तो ये पैर तारा को मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर बात आती है भारती के फादर की। भारती के फादर जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा पुराने विचारों वाले हैं और कहते हैं कि नहीं, मुझे अपना वंश बढ़ाने के लिए एक लड़का चाहिए और वो लड़का बिल्कुल स्वस्थ होना चाहिए, बिल्कुल हेल्दी होना चाहिए। तो ये जो पैर है ये तारा को नहीं, हम चंदन को देंगे, क्योंकि तब चंदन जो है वो अच्छे तरह से हेल्दी रहेगा, मेरा बिजनेस आगे बढ़ाएगा, मेरा नाम रोशन करेगा। डॉक्टर ठक्कर कहते हैं कि ऐसा करने से तारा की जो हेल्थ है उस पर बहुत इफ़ेक्ट पड़ सकता है, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर रहेगी। लेकिन ये जो भारती के फादर हैं ये डॉक्टर ठक्कर को ज़मीन का लालच देते हैं और उन्हें आखिरकार ये मनवा लेते हैं कि वो जो पैर है जो तारा को बिलोंग करता है वो चंदन को दे दिया जाए। अब ऑपरेशन होता है और जो पैर है वो चंदन को दे दिया जाता है। तारा बेचारी बहुत ही छोटी है, लेकिन इस ऑपरेशन के बाद तारा पर, जैसा कि डॉक्टर ठक्कर ने कहा था, बहुत ही बुरा असर पड़ता है। वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है। ये जो ऑपरेशन के कारण जो उसके हिस्से का पैर था उससे अलग कर दिया गया, उसका उस पर बहुत प्रभाव पड़ा है। साथ ही उसे अब एक प्रोस्थेटिक, एक नकली पैर लगा दिया गया है। उधर बात करें चंदन की, तो चंदन को वो पैर दिया तो गया था, लेकिन वो पैर चंदन की बॉडी का नहीं था, तो वो पैर उसे सूट नहीं किया और दो दिन के बाद उन्हें वो पैर काटना पड़ा। तो ये पैर किसी के काम नहीं आया, ना ही तारा को मिला ना ही चंदन को मिला, और अब दोनों ही भाई बहन को एक एक प्रोस्थेटिक लगाया गया है। अब ये मैंने आपको कैरेक्टर्स के बारे में बताया। अब हम आते हैं इस प्ले पर। इस प्ले की शुरुआत होती है और हमें ये प्ले जो बताई जा रही है वो चंदन के पॉइंट ऑफ व्यू से बताई जा रही है। ये जो प्ले है वो चंदन सुना रहा है। हमें बताया जाता है कि इस बात को, इन सारी बर्थ रिलेटेड बातों को बहुत समय बीत चुका है और चंदन अब लंदन में रहता है। उसने अपना नाम बदल लिया है, अब वो चंदन नहीं पुकारा जाता है बल्कि डैन कह के पुकारा जाता है।
ये जो चंदन है या यूँ कह सकें ये जो डैन है, ये अब लंदन में एक राइटर बन गया है और ये अपने कमरे में बैठकर अपनी फैमिली को मिस कर रहा है, स्पेशली अपनी बहन को मिस कर रहा है। इसकी जो बहन थी तारा, उसे मिस कर रहा है। और ये डिसाइड करता है कि ये अब जो अपनी स्टोरी लिखेगा, अगली स्टोरी लिखेगा, वो अपनी बहन के बारे में लिखेगा। और इसी तरह से वो अपने बचपन के दिनों को, अपनी बहन के साथ जो मेमोरीज़ हैं, उन सभी को याद करना शुरू कर देता है। और इस तरह से धीरे धीरे वो फ्लैशबैक में जाता है और अपनी बचपन की कहानी हमें सुनाता है। हमें बताया जाता है कि जन्म के बाद भले ही तारा बहुत कमज़ोर थी और चंदन जो था वो भी फिज़िकली चैलेंज हो चुका था, सही से चल नहीं सकता था, लेकिन इसके बावजूद इन दोनों भाई बहनों के बीच में बहुत ज़्यादा प्यार था। तारा चंदन की बहुत केयर करती थी और चंदन भी तारा का पूरा ध्यान रखता था। तो एक दिन की बात हमें बताई जा रही है जहां तारा और चंदन बैठकर कार्ड्स का गेम खेल रहे थे। तारा चूंकि बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट थी तो वो चंदन को तुरंत ही हरा देती है और चंदन जो है वो भी मजाक में अपनी बहन को चीटर कहकर चिढ़ा रहा होता है। उसी समय उनकी माँ भारती वहाँ पर आती है और देखती है कि दोनों बच्चे खेल रहे हैं। साथ ही वो ये भी देखती है कि तारा ने अभी तक अपना दूध नहीं पिया है, तो वो वहीं बैठकर तारा को दूध पिलाने लगती है। अब हमें ये भी बताया जाता है कि आज से कई साल पहले जो कुछ भी हुआ था उसका भारती पर बहुत गहरा असर रहा। उसे हमेशा इस बात का दुख रहता है, इस गिल्ट के साथ वो जीती है कि उसने अपनी बेटी के साथ गलत किया। जो उसने किया, जो पैर उसने चंदन को दे दिया, जिसके कारण तारा की तबीयत इतनी ख़राब रहती है, ये सब कुछ कहीं ना कहीं पूरी तरह उसकी गलती है और वो ऐसा करने से रोक सकती थी। लेकिन बेटे का प्यार उसे कुछ इस तरह अंधा कर चुका था कि उसने अपनी बेटी के बारे में बिल्कुल सोचा ही नहीं। तो वो तारा को दूध पिला रही होती है। उसी समय पड़ोस की एक लड़की है रूपा, वो वहाँ पर आती है और कोशिश करती है इन दोनों को थोड़ा गुस्सा दिलाने का, इनसे मजाक करने का। तो वो तारा को देखकर कहती है कि ये तुम दूध पी रहे हो, तुम लोग तो पटेल हो ना, तो पटेल होकर दूध कैसे पी सकते हो? मैंने तो सुना है कि पटेल लोग अपनी बेटियों को दूध में, बस इतना वो कहती है कि तभी वहाँ भारती आ जाती है और उसे चुप करा देती है। असल में रूपा ये कहना चाह रही थी कि जित जो पटेल लोग होते हैं वो अपनी बेटियों को दूध में डुबाकर मार देते हैं क्योंकि उन्हें बेटियां नहीं चाहिए होती है। ये पुराने ज़माने की, बहुत ही पुराने ज़माने की सोच थी। तो यहाँ पर उसी समय भारती आकर रूपा को चुप करा देती है और उसे तारा को ये बात कहने नहीं देती है। दोनों भाई बहन कंफ्यूजन में ही रह जाते हैं। उधर भारती देखती है कि ये रूपा जो है ये मेरी तारा की अच्छी फ्रेंड बन सकती है, हमारे पड़ोस में ही रहती है, तो ये जो तारा है ये अकेली नहीं होगी, मैं इसे रूपा की फ्रेंड बनवा देती हूँ। तो ये रूपा को ब्राइब करती हैं, चॉकलेट्स का लालच देती हैं, मैगजीन्स का लालच देती हैं, अच्छी अच्छी खाने की चीज़ों का लालच देती हैं और कहती हैं कि तुम मेरी बेटी की दोस्त बन जाओ, तुम उसकी बेस्ट फ्रेंड बन जाओगी तो ऐसे ही कई सारी चीज़ें तुम्हें मिलती रहेंगी।
और रूपा उन चीज़ों को एक्सेप्ट करके कहती है कि ठीक है, मैं सोचूंगी, ऐसे तो मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगी और tara की दोस्त बनने की कोशिश करूंगी। अब इसी तरह कुछ समय और बीतता है और ये जो मिस्टर पटेल हैं, ये अपने ऑफिस के काम में चाहते हैं कि चंदन अब उनकी मदद करे। तो एक दिन वो चंदन से कहते हैं कि अब कल से तुम मेरे साथ ऑफिस जाना शुरू कर दो, क्योंकि ऑफिस का काम तुम्हें भी तो सीखना ही है। लेकिन ये जो चंदन है, इसे इस तरह की चीज़ों में मन नहीं लगता। तो ये कहता है कि मुझे नहीं जाना है ऑफिस, आप एक काम करो, आप tara को ले जाओ, वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है तो वो आपकी मदद कर देगी। तो इस पर मिस्टर पटेल उसे डांटते हैं कि tara वहाँ जाके क्या करेगी, वो एक लड़की है, तुम मेरे साथ चलोगे, तुम्हें चलना होगा। तो चंदन भी अपनी ज़िद पर अड़ जाता है कि मैं तो नहीं जाऊंगा, आप अगर मुझे ले जाना चाहते हैं तो tara भी साथ में जाएगी। और अंत में मिस्टर पटेल को उनकी बात माननी होती है। उस तरह से कुछ दिन और बीतते हैं और एक दिन ये जो चंदन है, ये अपनी माँ के साथ बैठकर घर में कुछ सिलाई का काम कर रहा होता है। तभी मिस्टर पटेल वहाँ आ जाते हैं और चंदन पर बड़ा गुस्सा करते हैं कि ये क्या लड़कियों वाले काम कर रहे हो। साथ ही भारती को भी बहुत ज़्यादा डांटते हैं कि तुमने मेरे दोनों ही बच्चों को बिगाड़ दिया है। Tara को तुम्हें घर का काम सिखाना चाहिए था तो उसे तुम ऑफिस जाने जैसा बना रही हो, और चंदन जिसे ये सब कुछ तुम्हें सिखाना चाहिए था उन सबको तुम क्या कर रही हो, उसे तुम घर का काम सिखा रही हो। तो तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हें अपने बच्चों को कैसे पालना है, क्या उन्हें सिखाना चाहिए। इस पर ये जो भारती है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो भी अपने हस्बैंड से झगड़ने लगती है कि तुम हमेशा हमारी बेटी के बारे में ऐसा क्यों बोलते हो और हमेशा चंदन से तुम इतना ज़्यादा क्यों एक्सपेक्ट करते हो, हमारे जिस बच्चे को जो करना है वो वैसा ही करेगा। इस तरह की बातें वो कहती है। अब इस तरह से फिर थोड़ा समय बीतता है और हमें पता चलता है कि भारती के जो फादर हैं उनकी डेथ हो चुकी है और उन्होंने अपने जितने भी उनके पैसे थे, जो भी उनकी जायदाद थी, वो सब कुछ अपने ग्रैंडसन चंदन के नाम पे कर दिया कि जो भी संपत्ति है उसका वारिस चंदन है। तो अब चंदन के लिए ज़रूरी है कि वो पढ़ाई लिखाई करे और इन सारी बिजनेस को संभाले। तो मिस्टर पटेल डिसाइड करते हैं कि वो चंदन को पढ़ने के लिए अब्रॉड भेजेंगे। ये बात वो चंदन को बताते भी हैं। तो भारती पूछती है कि tara का क्या, हमारी बेटी का क्या, उसे कहाँ पढ़ने भेज रहे हो, और उसकी तो तबीयत भी इतनी ख़राब रहती है, वो तो कहीं जा भी नहीं पाएगी। तो इस पर मिस्टर पटेल बड़े गुस्सा होते हैं कि जब देखो तुम tara tara करते रहती हो, जिस समय तुम्हें tara के बारे में सोचना चाहिए था उस समय तो तुमने ध्यान दिया ही नहीं। और इस तरह से इन दोनों में काफ़ी झगड़ा भी हो जाता है। ये जो भारती है ये बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और मिस्टर पटेल को कहती है कि ठीक है, अगर सब कुछ मुझे ही करना था तो मैं अपने बच्चों को सारा सच भी बताऊंगी, जो गलती मुझसे हुई थी वो मैं ही ठीक करूंगी और मैं अपने बच्चों को जाकर सब कुछ सच बताऊंगी कि मैंने और आपने, हम दोनों ने मिलकर क्या गलती की है। तो इस पर मिस्टर पटेल अपनी वाइफ को रोकते हैं और उसे चोट पहुंचाते हुए कहते हैं कि तुम हमारे बच्चों को कुछ नहीं बताओगी, अगर उन्हें सच बताना ही होगा तो उन्हें सच मैं बताऊंगा, तुम कुछ नहीं करोगी।
अब इन सारी बातों को कुछ समय और बीतता है और एक दिन tara, चंदन और रूपा ये सभी आपस में बैठकर बातें कर रहे होते हैं। इन्होंने एक सिनेमा, एक मूवी देखी होती है और उस मूवी में वो डिसाइड कर रहे होते हैं कि जो प्रोटैगोनिस्ट है, जो फिल्म की हीरोइन है, उसे अपने बेटे को बचाना चाहिए या अपनी बेटी को। तो इस पर tara कहती है और चंदन भी उसकी बात से एग्री करता है कि वो अपनी बेटी को बचाते। तो रूपा इस पर उन्हें फिर से ताना मारती है कि तुम लोग अपनी बेटी को कैसे बचा सकते हो, तुम लोगों की तो हैबिट है अपनी बेटी को दूध में डुबो के मार देने की। तो इस पर tara जो है वो रूपा से बहुत नाराज़ हो जाती है और उसे डांट कर वहाँ से भगा देती है। इन सभी झगड़े का tara पर और बुरा भी असर होता है। धीरे धीरे वो और ज़्यादा कमज़ोर होती जाती है और एक दिन बेहोश होकर गिर जाती है। जब उसे डॉक्टर के पास ले जाया जाता है तो पता चलता है कि tara की जो किडनी है वो फेल हो गई है और उसे अब एक किडनी ट्रांसप्लांट करवाना होगा। तो अब यहाँ बात उठती है कि आखिर किडनी जो है वो डोनेट कौन करेगा, और यहाँ सामने आती है भारती। भारती के अंदर जो हमेशा से एक गिल्ट रहा था, उसे लगता है कि शायद वो ऐसा करके उसे दूर कर सकती है। तो भारती और tara दोनों का ऑपरेशन होता है। भारती अपनी किडनी tara को दे देती है और ये जो ऑपरेशन है वो कहीं ना कहीं सक्सेसफुल भी रहता है। tara की जो तबीयत है वो और सुधर जाती है, लेकिन ये जो बेचारी भारती है इसका नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है। नर्वस ब्रेकडाउन एक तरह की मानसिक स्थिति को कह सकते हैं जहां जो पेशेंट होता है वो डे टू डे की नॉर्मल लाइफ को कर नहीं सकता, जो रूटीन है वो फॉलो नहीं कर सकता। तो tara को तो हॉस्पिटल से जाने दे दिया जाता है, लेकिन भारती को रोक लिया जाता है। अब यहाँ पे जब tara घर पहुँचती है तो मिस्टर पटेल इसे बताते हैं कि इसकी माँ की तबीयत अभी भी ख़राब है और वो अपनी माँ से नहीं मिल सकती है। उधर ये जो tara है वो चंदन से कहती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मेरे पीछे आखिर ये लोग इतने पैसे क्यों खर्चा करते हैं। इतने जो पैसे इन्होंने मेरे पीछे खर्च किए हैं, अगर ये गरीब लोगों में बांट देंगे तो कितना अच्छा होगा। क्यों हमेशा जब देखो मेरे पीछे पैसे खर्च करते रहते हैं। और तो ऊपर से ऊपर अब तो मेरी माँ की तबीयत भी ख़राब होने लगी है। मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ मेरी माँ चाहिए। tara मिस्टर पटेल से बहुत रिक्वेस्ट करती है कि वो उसे भारती से मिलने दे, लेकिन मिस्टर पटेल मना कर देते हैं। तो एक दिन tara बिना मिस्टर पटेल को बताए चुपचाप हॉस्पिटल में भारती से मिलने जाती है, लेकिन वहाँ का जो स्टाफ है वो उसे भारती से मिलने नहीं देता और साथ ही मिस्टर पटेल को इन्फॉर्म भी कर देता है कि tara बिना किसी की मदद के अकेले ही अपनी माँ से मिलने आई है। और मिस्टर पटेल इस पर tara को बहुत डांटते हैं। tara भी कहती है कि मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, इतने पैसे आप मेरे पीछे खर्च कर रहे हैं, मुझे मेरी माँ से मिलना है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जैसे वो मुझे कुछ बताना चाहती हैं, वो कुछ जानती हैं और शायद इसीलिए वो इतनी ज़्यादा परेशान भी हैं।
तो उसकी बात सुनकर मिस्टर पटेल जो हैं वो चुप नहीं रह पाते और वो चंदन और तारा दोनों को बिठाकर बताते हैं कि आज से कई साल पहले उनके जन्म के समय क्या हुआ, कैसे वो जुड़वा पैदा हुए थे, उन्हें तीन ही पैर था, क्या कुछ किया गया था, कैसे तारा के साथ गलत किया गया और कैसे तारा का पैर चंदन को दे दिया गया। ये सारी जो कहानी है, ये सब कुछ जो है वो इन दोनों बच्चों को बताते हैं। और ये सुनकर इन दोनों को बड़ा झटका लगता है कि इतना प्यार करने वाले हमारे जो मॉम थे, डैड थे, हमारे माता पिता थे, उन्होंने आखिर हमारे साथ ऐसा कैसे किया। और यहाँ पर ये जो फ्लैशबैक है वो ख़त्म होता है। हम वापस से लंदन पहुँचते हैं जहाँ चंदन को एक फ़ोन कॉल आता है और जब वो फ़ोन उठाता है तो मिस्टर पटेल उसे कॉल पर बताते हैं कि उनकी माँ भारती की डेथ हो चुकी है। चंदन जो है वो इस पर कोई बहुत ज़्यादा इमोशनल रिस्पॉन्स नहीं देता, जैसे वो इस बात के लिए रेडी ही हो। और वो अपने फादर से कहता है कि पापा मैं इंडिया नहीं आऊँगा, मैं इंडिया आकर क्या करूँगा, तारा की भी डेथ आज से छः साल पहले हो चुकी है और अब माँ भी गुजर चुकी हैं, मेरे लिए अब वहाँ पर कुछ नहीं बचा। एक काम करिए, आप भी अपना सारा सामान समेट कर यहाँ लंदन ही आ जाइए, हम यहीं पर रहेंगे। और ये कहकर वो फ़ोन रख देता है। और यहीं पर फ्रेंड्स ये स्टोरी भी ख़त्म होती है। स्टोरी ख़त्म होने से पहले यहाँ पर चंदन जो है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट लाइन कहता है जो कहीं ना कहीं हमें इस स्टोरी के बारे में भी बताती है। और वो कहता है, forgive me Tara, forgive me for making it my tragedy. यानी मुझे माफ़ कर दो तारा, मुझे माफ़ कर दो क्योंकि मैंने ये जो स्टोरी थी, ये जो ट्रेजिडी थी, जो तुम्हारी ट्रेजिडी थी, क्योंकि गलती तो सारी तुम्हारे साथ हुई, दुख सारा तुमने झेला, लेकिन मैंने इसे अपनी ट्रेजिडी बना लिया है, मानो मेरे साथ गलत हुआ हो, ये मेरी दुख भरी कहानी है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। और यहाँ पर फ्रेंड्स ये प्ले ख़त्म होती है। तो फ्रेंड्स ये थी Mahesh Dattani की प्ले तारा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।